हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल लेट्स स्टडी इंडिया में। और आज हम लोग properties of d block elements में पढ़ेंगे एक नया प्रॉपर्टी जिसका नाम है Ionization Energy. और धीरे-धीरे हम लोग क्या करेंगे, इसके चीज़ों को समझेंगे और नेक्स्ट प्रॉपर्टी को भी हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस कर लेंगे। तो आइए पहले आज समझते हैं Ionization Energy क्या होता है d block element के केस में, क्योंकि हम लोग इसके पहले क्या पढ़ा थे, एटॉमिक रेडियस को पढ़ चुके हैं और, आ, और उसके पहले भी क्या है और बाकी प्रॉपर्टीज जैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हुआ उसको भी देख चुके हैं। तो आइए बात करते हैं आज Ionization Energy क्या होती है। तो यहाँ पे Ionization Energy of d block elements की अगर बात करेंगे तो हम लोग क्या करते हैं, जब डी ब्लॉक में चलते हैं तो कि-, तो three D series, four D series, five D series और सिक्स डी सीरीज की जब बात करते हैं तो सीरीज को हम लोग प-, पढ़ते हैं पीरियड में, यानी लेफ्ट टू राइट जब चलेंगे स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम इस तरह से चल चलते स्कैंडियम टू जिंक तक जब पहुंचेंगे तो क्या होता है, हमारा एटॉमिक साइज डिक्रीज करता है। जैसे जैसे क्या करते हैं, आउटर सेल में इलेक्ट्रॉन इंक्रीज करते हैं, तो एटॉमिक साइज डिक्रीज करने के साथ साथ हमको पता है कि Ionization Energy की वैल्यू क्या होती है, वो बढ़ जाती है, क्योंकि एटम का जब साइज छोटा होगा तो न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच क्या होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ता है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है इलेक्ट्रॉन बढ़ने के साथ साथ, और उस इलेक्ट्रॉन को निकालने में एनर्जी क्या होती है, ज़्यादा खर्च होती है। तो Ionization Energy हमेशा क्या होती है, बढ़ती है। ये कि हमारा क्या एक जनरल वे है Ionization Energy को समझने के लिए कि लेफ्ट टू राइट चलेंगे तो Ionization Energy की वैल्यू क्या होगी, इंक्रीज करेगी। लेकिन जैसे एटॉमिक रेडियस में था कि लेफ्ट टू राइट जाने पर रेडियस हमारा क्या था, वो भी घट रहा था, लेकिन उसके अंदर क्या थे, कई सारे वेरिएशन देखने को मिल रहे थे। पहले रेडियस हमारा डिक्रीज कर रहा था, फिर कांस्टेंट हो गया था, फिर अचानक बढ़ गया था, ओवरऑल डिक्रीज कर गया था। लेकिन वैसे Ionization Energy की जब बात करेंगे तो Ionization Energy क्या होती है, ओवरऑल तो इंक्रीज करती है, लेकिन जब पीरियड में जब चलेंगे तो वो क्या होगा, कहीं इंक्रीज डिक्रीज से करता रहता है। तो वही चीज़ हमें क्या करना है, यहाँ पे समझना है। तो एक दो ट्रेंड है हमारा कि रेडियस क्या होता है, लेफ्ट राइट जाने पर डिक्रीज करता है, Ionization Energy क्या होती है, बढ़ती है। तो ये ट्रेंड तो हमारा क्या है, एक जनरल ट्रेंड होता है। लेकिन अब उसके अंदर क्या हो रहा है, उसके पीछे कहानी क्या है, तो उसमें कई सारे क्या होंगे, फैक्टर्स इन्वॉल्व होंगे। जैसे कि हमारा क्या होता है, half filled stability, full filled stability. तो इन सभी चीज़ों को हम लोग देखेंगे और समझेंगे Ionization Energy को d block element के केस में। तो हमारा टॉपिक क्या है, Ionization Energy of d block elements. तो पहले एक बार हम लोग डिफिनीशन को भी देख लेते हैं। Ionization Energy जो कि हम लोग क्या कर रहे हैं, क्लास 11 से ही पढ़ते आ रहे हैं पीरियोडिक टेबल वाले चैप्टर में। तो Ionization Energy क्या होती है, तो जो भी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए उसके आउटर सेल से, या हम लोग बोल सकते हैं वैलेंस सेल से, तो उस एनर्जी को क्या बोलते हैं, Ionization Energy। और हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, किसी एटम से भी निकाल सकते हैं और आयन से भी इलेक्ट्रॉन को निकाल सकते हैं। तो जब भी एटम से इलेक्ट्रॉन को निकालेंगे तो एनर्जी क्या होगी, थोड़ी कम देनी पड़ती है। लेकिन वही एटम क्या होगा, अगर आयनिक फॉर्म में चला गया है, उस पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया है, आयनिक का मतलब उस पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज वाला आयन है, तो एनर्जी क्या होती है, थोड़ा ज़्यादा लगती है। और आयनिक बन गया तो एनर्जी क्या होगी, और ज़्यादा लगेगी। तो इस केस में हम लोग क्या बात करेंगे कि फर्स्ट Ionization Energy क्या होती है, सेकेंड Ionization Energy क्या होती है, थर्ड Ionization Energy क्या होती है। तो पहले हम लोग आइए इस चीज़ों को पहले समझ लेते हैं।
एक बार डिफिनीशन और देख लीजिए। The ionization energy is the amount of energy which is required to remove an electron needed, या रिक्वायर्ड बोल सकते हैं, remove of electron, the valence shell of atom and ion is directly related to the force of attraction of the electron and nucleus. यानी ये जो Ionization Energy है वो कहीं ना कहीं क्या डिपेंड कर रही है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से रिलेट कर रहा है, क्योंकि न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच जितना अट्रैक्शन होगा उतना अधिक क्या होगा, एनर्जी रिक्वायर्ड होगा उस इलेक्ट्रॉन को वहाँ से निकालने के लिए। अगर मैं यहाँ पे कोई एटम कंसिडर कर लूँ, ठीक है, डी ब्लॉक के केस में, या कोई जनरल एटम हम लोग क्या करते हैं, कंसीडर कर लेते हैं, और वहाँ पे हम लोग देखते हैं जब कि हमारे पास क्या है, मान लेते हैं ये कोई एटम है, ठीक है, उसके पास क्या होगा, सेंटर में न्यूक्लियस, और ये आपका ये क्या है, हमारा आउटर इलेक्ट्रॉन है। अब इस इलेक्ट्रॉन को यहाँ से हमें निकालना होगा, तो जो भी एनर्जी देंगे वही क्या है, Ionization Energy. अब ये एनर्जी ज़्यादा है कि कम है, ये तो कई सारे फैक्टर पे डिपेंड करेगा। एक तो डिपेंड करेगा कि इसका साइज कैसा है, तो अगर एटम की साइज स्मॉल होगी डी ब्लॉक के केस में, अगर स्मॉल साइज का होगा तो attraction between nucleus and electron higher होगा, तो इसको निकालना थोड़ा मुश्किल होगा, तो इसमें Ionization Energy की वैल्यू क्या होगी, बढ़ जाती है इस एटम के कंपेयर में। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच अट्रैक्शन बढ़ जाता है साइज घटने से। वही वर्ड हमारा देखिए क्या लिखा गया है यहाँ पे कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑन, ठीक, द इलेक्ट्रॉन, वो क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, तो न्यूक्लियस का ही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, उस आउटर इलेक्ट्रॉन पे बढ़ जाएगा साइज डिक्रीज करने के साथ साथ। तो अगर हम लोग यहाँ बात करेंगे ट्रेंड की, और इसके पहले देखिए यहाँ पे देख लेते हैं और लिखा गया है the larger the nucleus charge smaller the radii, ठीक है, electron larger will be the ionization energy higher, also will be the more half filled and full filled stable. तो ये देखिए वाली बात हम लोग बाद में करेंगे, तो अभी हम लोग रिलेट करते हैं इसके साइज से। तो लेफ्ट टू राइट जब पीरियड में हम लोग चलते हैं तो साइज क्या होता है, जनरली डिक्रीज करती है, तो Ionization Energy की वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी, जो कि हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। और देखिए बहुत सारी चीजें और दी गई हैं, यहाँ पे देखिए लिखा गया है the ionization energy of d block element is larger than S and, ठीक है, S block and smaller than P block, क्योंकि देखिए क्या है कि एस और पी ब्लॉक के बीच में बिलोंग करते हैं डी ब्लॉक के एलिमेंट। तो अगर हम लोग टोटल बात करेंगे पूरे पीरियोडिक टेबल में तो लेफ्ट टू राइट जाने पर Ionization Energy की वैल्यू हमेशा बढ़ती है, तो एस ब्लॉक और पी ब्लॉक के बीच में है, तो इसकी Ionization Energy जो होगी एस ब्लॉक से थोड़ी ज़्यादा होगी, पी ब्लॉक से थोड़ी, आ, सॉरी, एस ब्लॉक से क्या होगी, थोड़ा कम होगा, पी ब्लॉक से क्या होगा, थोड़ा सा ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है larger than S block element, क्योंकि एस के बाद है तो साइज क्या होगी, थोड़ी सी डिक्रीज हो जाएगी, और smaller than P block element, और पी ब्लॉक से थोड़ी सी क्या होगी, कम होगी, क्योंकि पी ब्लॉक की साइज और छोटी हो गई। जैसे यहाँ पे हम लोग समझ सकते हैं कि ये पीरियोडिक टेबल जैसे मैंने बना दिया, तो ये वाला जो बिल्डिंग है ये क्या है, एस ब्लॉक। अब इसके बाद ये पूरा क्या है, डी ब्लॉक। अब यहाँ पे बात कर रहे हैं तो ये क्या है पूरा हमारा पी ब्लॉक। तो ये हो गया पी, ये हो गया डी, ये हो गया एस वाला, ठीक, ये वाला ब्लॉक क्या हो गया, यस ब्लॉक। तो यहाँ से यहाँ देखिए साइज की अगर बात करें तो साइज क्या होती है, डिक्रीज कर रही है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ साइज की, ठीक, तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो इनकी साइज की अगर बात की जाए तो साइज क्या हो रही है, डिक्रीज कर रही है when moving from left to right in a period. किसी भी गिवन पीरियड में हम लोग लेफ्ट टू राइट चलेंगे तो साइज हमारी क्या होगी, डिक्रीज करेगी। तो यहाँ पे देखिए साइज सबसे बड़ा होगा तो इसकी Ionization Energy तो कम होगी, लेकिन डी ब्लॉक की अगर बात करें तो अभी इसको छोड़ देते हैं, पी ब्लॉक समझते हैं सबसे बड़ी साइज, सबसे छोटी साइज इनकी है, तो यहाँ पे साइज क्या होगा ज़्यादा, और यहाँ पे साइज होगा पी ब्लॉक के केस में कम। तो इनकी Ionization Energy हाई और इनकी Ionization Energy लो, ठीक। लेकिन जो डी ब्लॉक है वो क्या होगा, इन दोनों के बीच में बिलोंग करेगा, यानी इनसे थोड़ा सा ज्यादा इनसे थोड़ा सा कम होगा। तो यही चीज हमें क्या है समझना है। तो हम लोग बात क्या करेंगे, केवल डी ब्लॉक की। अगर कंपेयर पूछ दिया तब तो हमको ध्यान देना है कि यस और पी के बीच में इसका एनर्जी क्या होता है, बिलोंग करता है। यस वाले से ज्यादा है, पी वाले से क्या है, कम है। लेकिन हम लोग समझना क्या है, हमें क्या करना है, जो ट्रेंड पढ़ना है वो क्या है, डी ब्लॉक में पढ़ना है। तो आइए हम लोग अब समझते हैं जो मेन चीज है हमारा Ionization Energy का। तो यहाँ पे आइए देखते हैं, ठीक है, कुछ जनरल चीजें, ठीक है। अगर मैं बात करूं किसी एलिमेंट की डी ब्लॉक के केस में, जैसे हम लोग मान लेते हैं डी ब्लॉक वाले सभी क्या होते हैं, मेटल्स होते हैं जनरली, अब सारे एटम सारे मेटल उसमें पाए जाते हैं। तो अगर मैं किसी d Block Elements को ले लूं, जैसे मान लेते हैं, ठीक है, कोई हमारा d Block Element है जिसको मैंने लिख दिया यम से, वो मेटल है इसलिए मैंने लिख दिया क्या यम से, और सॉलिड मेटल होते हैं या कोई भी मेटल है यहाँ पे। देखिए अगर ये क्या करेगा, डी ब्लॉक का जो भी एलिमेंट है अगर वो एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया जिस पे क्या आएगा, एक प्लस चार्ज, और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल गया, तो ये जो एनर्जी खर्च होगी इस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए उसे क्या बोलेंगे, Ionization Energy फर्स्ट। तो इसको बोलते हैं Ionization Energy फर्स्ट, यानी फर्स्ट Ionization Energy है। अब यहाँ से अगर मैं इलेक्ट्रॉन निकालने जाऊं एम प्लस में से, तो ये क्या बन जाएगा, एम टू प्लस, और ये दो इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, निकल गया। तो अब देखिए एटम में से जब एक इलेक्ट्रॉन रिलीज हो गया तो उसका न्यूक्लियस चार्ज क्या हो गया, अब ज़्यादा बढ़ गया क्योंकि इलेक्ट्रॉन चला गया और पॉजिटिव चार्ज तो बढ़ गया, पॉजिटिव तो निकाल नहीं रहे, केवल इलेक्ट्रॉन आउटर सेल से निकाल रहे हैं, तो पॉजिटिव चार्ज क्या होगा, बढ़ जाता है तुरंत। पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा तो जो भी इलेक्ट्रॉन उसके अंदर रहेंगे, जो इनर वाले इलेक्ट्रॉन अब रहेंगे, तो उसको न्यूक्लियस क्या करेगा, और तेजी से अपने तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो उस इलेक्ट्रॉन को निकालना अब और भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जैसे ही हमारे पास ये क्या है, कोई मेटल था, ये इलेक्ट्रॉन लिबरेट कर दिया, निकाल दिया, उस पर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज।
यानी उसके आउटर सेल के इलेक्ट्रॉन एक चला गया और उसका क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा, क्योंकि एटम जो होता है वो न्यूट्रल होता है, उसमें निगेटिव और पॉजिटिव क्या होते हैं, बैलेंस होते हैं। जैसे ही इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो पॉजिटिव वाला चार्ज इंक्रीज कर जाएगा, जिसकी वजह से इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है, बाकी इलेक्ट्रॉन जो नहीं, नहीं निकले हैं उस पर बाकी इलेक्ट्रॉन पे क्या होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाएगा, तो अट्रैक्ट करता है न्यूक्लियस उस इनर इलेक्ट्रॉन को। तो अब उसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना और मुश्किल हो जाता है जिस एटम पे क्या हो, पॉजिटिव चार्ज बन जाता है। तो ये जो Ionization Energy होगी इसे बोलेंगे हम लोग आई ई टू। अगर मैंने अब इलेक्ट्रॉन लिबरेट कर दिया किसमें से, ठीक है, सेकेंड आयन, जो आयन क्या हुआ, टू प्लस वाला आयन है, तो यहाँ से भी इलेक्ट्रॉन निकालना देखिए और मुश्किल हो जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा, एम थ्री प्लस, और ये ठीक है एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन नहीं है क्योंकि टू प्लस में से एक, ठीक है वन प्लस में से एक गया तो क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकला, अब टू में से एक निकलेगा क्या बन जाएगा थ्री, तो इसे बोलेंगे Ionization Energy थर्ड। यानी यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकालना, अब एम टू प्लस में और पॉजिटिव चार्ज है, न्यूक्लियस का इफेक्टिव चार्ज क्या हो गया और बढ़ गया, तो वहां से इलेक्ट्रॉन निकालना अब क्या है और भी मुश्किल है। तो हमको ये चीज़ ध्यान देके चलना है कि अगर कोई एक ही एटम है और उसके हम लोग first ionization energy, second ionization energy और थर्ड Ionization Energy की अगर बात करते हैं तो हमको पता होना चाहिए कि एम, या मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ, I E three is greater than I E two, I E two is greater than I E one. कहने का मतलब third ionization energy is more than the second ionization energy and second ionization energy is more than the first ionization energy, ठीक है, फॉर अ गिवन एलिमेंट। तो ये चीज़ हमें ध्यान देके चलना है। अब आइए हम लोग देखते हैं कुछ अलग-अलग फैक्टर्स के बारे में, और हमको ट्रेंड्स तो पता ही है। अगर ट्रेंड्स की मैं बात करूं, ठीक है, किसी भी ग्रुप में या डी ब्लॉक के सीरीज में, अगर डी ब्लॉक में देखा जाए, ठीक है, तो जनरल केस हमारा क्या है, चाहे थ्री डी सीरीज लीजिए, चाहे फोर डी लें, चाहे फाइव डी लें, कोई भी सीरीज लेंगे तो जो जनरल ट्रेंड्स क्या होता है, when moving from left to right ionization energy की वैल्यू क्या होती है, वो इंक्रीज करती है। क्यों? क्योंकि साइज हमारा डिक्रीज करता है, ठीक है, साइज डिक्रीज करेगा एंड इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, ठीक है, बढ़ता है, ठीक, क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज भी क्या होगा, उसमें बढ़ेगा। तो यहाँ पे हम लोगों को एक चीज ध्यान देना है कि साइज जितना कम Ionization Energy उतना ज्यादा, यानी ये दोनों क्या है, दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हैं। तो इस तरीके से मैं या तो आरो बना दीजिए या तो इसी चीज को ऐसे लिख दीजिए कि size is an inversely proportional to ionization energy. तो ये चीज हमें ध्यान देके चलना है, लेकिन इसमें क्या है, कई सारे एक्सेप्शन आएंगे, बीच बीच में वो स्टेबिलिटी वाले फैक्टर लग जाएंगे। तो आइए उस चीज को हम लोग समझते हैं, जहां से क्या होता है, क्वेश्चन देता है। तो ये हमारा क्या था, जनरल ट्रेंड्स है कि साइज हमारा क्या हो रहा है, डिक्रीज करेगा, Ionization Energy बढ़ेगा। लेकिन अब और सारी चीजें इसके पीछे क्या है, तो आइए इसकी भी बात हम लोग कर लेते हैं। तो इसको नोट कर लीजिएगा।
तो देखिए ये दिया गया है जो हमारा ग्राफ है यहाँ पे Ionization Energy के केस में। तो अब इस ग्राफ में देख रहे हैं किस तरीके से ये वेरी कर रहा है। तो Ionization Energy और ठीक है ट्रांजिशन मेटल एलिमेंट्स के बीच में अगर मैं ग्राफ प्लॉट करूँ, ठीक, तो यहाँ पे देखिए दिया गया है ना स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, और ये हमारा क्या है थ्री डी सीरीज है ये वाला, और ये जो ब्लू वाला बनाया गया है क्या है ये फोर डी सीरीज, और ये रेड वाली लाइन क्या है फाइव डी सीरीज को डिनोट कर रही है। तो क्या हमारा देखिए यहाँ पे क्या है एटॉमिक नंबर है, इस तरीके से लिखा गया है एलिमेंट्स के एटॉमिक नंबर को इधर लिखा गया है ट्रांजिशन एलिमेंट के, और इधर क्या है Ionization Energy। तो एटॉमिक नंबर बढ़ने के साथ साथ ये क्या होना चाहिए, ये ग्राफ केवल इस तरह से स्ट्रेट जाना चाहिए जनरल ट्रेंड की बात करें, लेकिन ये बढ़ तो रहा है, हमको पता है कि देखिए यहाँ टाइटेनियम से ज़्यादा इसका कॉपर का है, ओवरऑल तो बढ़ ही रहा है, लेकिन उसके बीच में क्या है कई सारे उतार चढ़ाव आ रहे हैं। तो वही चीज़ हमें क्या करना है, समझना है कि ये हमारा वेरिएशन इतना क्यों आ रहा है पहले और लास्ट एलिमेंट के बीच में। तो उन चीज़ों के लिए हमें क्या है कई सारे फैक्टर्स को, कई सारे चीज़ों को समझना जरूरी है। तो ये ग्राफ को समझने के लिए आइए हम लोग पहले बात करते हैं इसमें कौन-कौन सी चीज़ें हमें ध्यान देनी है। तो पहला देखिए दिया है in the first series, first series का मतलब जो थ्री डी सीरीज हमारा है डी ब्लॉक वाला, ठीक है, except of chromium and copper the first ionization energy involve removal of filled S orbital, ठीक है, among of them ionization energy of d block elements increase with increase the atomic number of two F E. अगर देखिए बात की जाए इस पॉइंट की, तो यहाँ पे पहले आइए हम लोग समझ लेते हैं कुछ चीज़ों को, ठीक। तो देखिए हमारा क्या होता है, एक फैक्टर काम करता है स्टेबिलिटी वाला फैक्टर। तो अगर कोई एटम है हमारा डी ब्लॉक या थ्री डी सीरीज का, अगर वो स्टेबल है तो वहां से इलेक्ट्रॉन निकालना क्या होता है, मुश्किल होता है। अगर कोई एटम स्टेबलाइज हो गया या हाफ फील्ड स्टेबल हो गया या फुल फील्ड स्टेबल हो गया, तो वो नहीं चाहता है कि मेरा क्या हो आउटर सेल का इलेक्ट्रॉन निकले, तो यानी जल्दी वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को निकालेगा नहीं। अगर मैं बात करूं थ्री डी सीरीज की, तो यहाँ पे अगर मैं लिख दूं यहाँ पे सारे एलिमेंट्स को, तो ये हमारा क्या बन गया, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper and zinc. तो ये हमारे एलिमेंट्स हैं 21 से लेकर 30 तक। तो अगर 21 में देखा जाए तो आउटर सेल का कॉन्फ़िगरेशन क्या है इसके, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या है थ्री डी वन और फोर एस टू, ठीक। तो यहाँ पे देखिए है क्या कि ये फोर थ्री डी वन है, फोर एस टू ना, तो इसका, इसका जो डी ऑर्बिटल है वो क्या है, हमको स्टेबिलिटी जो देखनी है वो एस ऑर्बिटल की नहीं देखनी है, स्टेबिलिटी हमें किसकी देखनी है, डी ऑर्बिटल की। तो इसका डी ऑर्बिटल में क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है, तो एक इलेक्ट्रॉन क्या होता है वो अनस्टेबल है, वो हाफ फील्ड, वो हमारा क्या है पार्शियल फील्ड ऑर्बिटल है। तो स्टेबिलिटी हम लोग तभी देखेंगे या तो डी ऑर्बिटल क्या हो, सभी एक एक इलेक्ट्रॉन भरे हो या तो पूरा भरा हो, ठीक है। तो स्टेबल कंडीशन यहाँ पे ध्यान देना है हमें, एक हमको ध्यान देना है हाफ फील्ड ठीक, तो हाफ फील्ड स्टेबिलिटी क्या होगा, यानी थ्री डी फाइव या कोई भी डी में क्या होगा, पाँच इलेक्ट्रॉन अगर भरा होगा, यानी सभी ऑर्बिटल्स में, ठीक है, एक एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो ये हमारा क्या होता है, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन होगा। तो अगर एटम इस कॉन्फ़िगरेशन में चला गया तो उसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना क्या होता है, मुश्किल होता है, उसकी Ionization Energy क्या होगी, हमेशा हायर हो जाती है। या एक बात करेंगे हम लोग फुल फील्ड स्टेबिलिटी की, तो फुल फील्ड स्टेबिलिटी की बात करेंगे तो क्या होगा, थ्री डी टेन वाला केस। तो थ्री डी टेन का मतलब उसमें क्या है, डी ऑर्बिटल में सारे के सारे इलेक्ट्रॉन क्या है, ऑक्यूपाइड हैं। तो अगर कंडीशन ऐसा भी बन गया तो उसकी Ionization Energy क्या होती है, ज़्यादा हो जाती है। तो अगर यहाँ पे देखिए बात की जाए स्कैंडियम फिर टाइटेनियम मैं अगर लिख दूँ तो क्या हो जाएगा, three D two four S two. फिर अगर वैनेडियम की बात करूँ तो क्या हो जाएगा, three D three four S two. Chromium में अगर देखिए यहाँ पे क्या होता है, क्रोमियम में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम लोग पढ़ चुके थे कि एस ऑर्बिटल और डी ऑर्बिटल के बीच का एनर्जी गैप क्या होता है, स्मॉल होता है। इसकी वजह से इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल से जंप करके डी ऑर्बिटल में चले जाते हैं और वो थ्री डी फोर ना हो क्या बन जाता है, थ्री डी फाइव बन जाता है due to half filled stability of d subshell. तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, थ्री डी फाइव और फोर एस वन। तो कहने का मतलब देखिए इसकी जो Ionization Energy की वैल्यू होगी, यानी ये हमारा क्या होगा, इलेक्ट्रॉन निकालना नहीं चाहेगा यहाँ से। फिर इसके बाद देखते हैं तो ये देखिए ये हमारे पास एक आ गया, हाई Ionization Energy इसकी ज़्यादा होगी। तो अब देखिए Ionization Energy हम लोग कई केसेस में देखते हैं। अगर मैं इसके आ, जैसे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे मैग्नीज का, तो three D five four S two, तो ये देखिए है क्या कि इसका जो डी ऑर्बिटल है वो फुल फील्ड हो गया। तो ये बस क्या करेगा, ये एक इलेक्ट्रॉन निकालना चाहेगा, यानी जो सी आर है इसका जो सी आर प्लस है ये है ना, ये वाला ऐसे बनना चाहेगा ये आसानी से, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन अगर यहाँ से निकाल दिया तो ये क्या बन गया, सी आर प्लस, तो इसमें ये ज़्यादा स्टेबल है। अगर मैं इसके लिए सी आर टू प्लस बनाना चाहूँ तो ये जल्दी क्या होता है, इसमें Ionization Energy ज़्यादा खर्च होता है एनर्जी निकालने के लिए, ठीक है, यानी उसमें से इलेक्ट्रॉन निकालने में ज़्यादा एनर्जी खर्च होगी जब वो क्या हो चुका है, स्टेबल हो चुका है। तो एक इलेक्ट्रॉन जब निकाल लेंगे यहाँ से तो ये क्या हो जाएगा, four S zero three D five stable हो गया, तो आसानी से सी आर प्लस बनाएगा, ठीक। लेकिन सी आर टू प्लस बनाना होगा तो इसमें क्या होगा, हाई एनर्जी ज़्यादा लगी, क्योंकि इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकालेंगे फिर इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालने जाएँगे तो ये निकालने नहीं देगा, क्योंकि ये क्या हो, स्टेबल हो चुका है। तो यही हमें ध्यान देना है। अगर मैं बात करूं मैग्नीज की, तो मैग्नीज में क्या है, three D five four S two, तो एम एन, ठीक है, वन प्लस अगर बना, बनाने जाएँगे तो ये तो ऐसा एग्जिस्ट नहीं करता है, डायरेक्ट क्या करता है, ये एम एन टू प्लस बनाना चाहता है। क्यों? क्योंकि इसमें एनर्जी क्या होगी, कम खर्च होगी, क्योंकि ये, ये निकालने के बाद क्या हो जाएगा, ये थ्री डी फाइव बहुत ही स्टेबल हो जाएगा। इसी तरीके से अगर बात की जाए आयरन की, तो आयरन का देखिए कॉन्फ़िगरेशन क्या है, three D six four S two.
तो अगर मैं आयरन में अगर अगर मैं आयरन का देखिए दो केस बनता है, एफ ई एक बनाता है एफ ई टू प्लस और एक बनाता है एफ ई थ्री प्लस। तो अगर देखा जाए कि किस कौन सा ज़्यादा स्टेबल हमारा Ionization Energy वाला केस है, यानी कौन सा इलेक्ट्रॉन जल्दी ये निकालना चाहेगा, थ्री प्लस बनना चाहेगा कि टू प्लस बनना चाहेगा। तो अगर मैं इसमें से एफ ई टू प्लस बनाने जाऊंगा तो ये क्या होगा, इसके डी ऑर्बिटल में अभी भी छः इलेक्ट्रॉन है, तो छः इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या है, वो पार्शियल फील्ड है, ना तो फुल फील्ड है ना तो कंप्लीटली हाफ फील्ड है। तो ऐसा और ऐसा कंडीशन नहीं बन रहा है स्टेबिलिटी वाला, ठीक है। अगर दो प्लस इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो क्या बन जाएगा, थ्री डी सिक्स, तो ये बहुत ही स्टेबल नहीं है। लेकिन अगर ये तीन इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो ये क्या बन जाएगा, मैग्नीज की तरह बन जाएगा, यानी एम एन टू प्लस बन जाएगा या सी आर प्लस की तरह बन जाएगा, क्योंकि जो सी आर प्लस है उसमें भी क्या है थ्री डी फाइव, ठीक, और एम एन टू प्लस में भी क्या है थ्री डी फाइव, तो ये हाफ फील्ड स्टेबल, ये भी हाफ फील्ड स्टेबल। अब इसमें अगर मैं देखूंगा एफ ई थ्री प्लस में तो ये भी क्या हो जाएगा थ्री डी फाइव, और ये भी क्या है हाफ फील्ड स्टेबल। तो आयरन जो होता है वो एफ ई थ्री प्लस में ज़्यादा स्टेबल होता है compare to F E one, two plus में। तो इसकी Ionization, ये वाला जो Ionization Energy की वैल्यू क्या होगी, हमेशा कम रहेगी, जल्दी इलेक्ट्रॉन निकालेगा। अब इसमें एनर्जी ज़्यादा ना ज़्यादा देना पड़ता है, ठीक है, तो ये ध्यान है। इस तरह बात करेंगे देखिए कोबाल्ट की, तो यहाँ पे क्या आ गया three D seven four S two, फिर निकिल में आएगा three D eight four S two, फिर कॉपर की बात करेंगे तो क्या आएगा थ्री डी नाइन और फोर एस टू इसका नहीं होता है, क्या होता है थ्री डी टेन और फोर एस वन। तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो क्या है थ्री डी टेन और फोर एस वन, तो ये हमेशा क्या करेगा सी यू टू प्लस बनाना चाहेगा, क्योंकि सी यू टू प्लस बनाने के बाद इसके डी ऑर्बिटल में क्या हो गए दस इलेक्ट्रॉन बच गए। तो यहाँ पे टोटल क्या है दस इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या है फुल फील्ड स्टेबिलिटी वाला कॉन्फ़िगरेशन को दिखा रहा है। तो हमेशा जो कॉपर का केस है वो भी जैसे सी आर प्लस वन बनाना चाहता है, वैसे ही कॉपर क्या होता है प्लस वन में ज़्यादा स्टेबल है because of three D ten full filled, ठीक है, डी ऑर्बिटल। तो ये चीज़ हमें ध्यान देना है, यानी कॉपर हमारा क्या होगा सी यू टू प्लस में कम स्टेबल है, यानी सी यू टू प्लस बनाना जल्दी नहीं चाहेगा, जैसे कि सी आर टू प्लस बनाना नहीं चाह रहा है, क्योंकि सी यू टू प्लस का मतलब क्या हो गया, इसके आउटर सेल में अब नौ इलेक्ट्रॉन हो गए डी ऑर्बिटल में, तो नौ इलेक्ट्रॉन का मतलब ये क्या हो गया पार्शियल फील्ड हो गया, अनस्टेबल हो गया, ठीक। तो ये हमें ध्यान देके चलना है। अगर मैं बात करूं जिंक की, तो जिंक में क्या होता है three D ten four S two. तो देखिए जो जिंक है वो क्या होता है केवल और केवल एक ही Ionization Energy शो करता है, यानी दो इलेक्ट्रॉन ही केवल ये क्या करेगा आउटर सेल में से निकलवाएगा अपना, तो दो इलेक्ट्रॉन हमेशा निकाल के क्या होगा थ्री डी टेन बन जाएगा, ठीक। तो जो जिंक होता है वो स्टेबल कब है, दो इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद, यानी थ्री डी टेन अगर हो जाएगा, यानी Z D N two plus में ये क्या होगा स्टेबल हो जाता है। अगर Z D N one plus बनाएंगे तो ये क्या होगा अनस्टेबल होगा, क्योंकि एस में भी एक इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड बचा है, डी उसका तो ठीक है, डी तो हमारा क्या होगा स्टेबलाइज है, लेकिन ये वाला अनस्टेबल है। तो या तो ये जिंक ऐसे ही रहना चाहेगा क्योंकि दोनों पूरा भरा हुआ है, या तो ये जेड एन टू प्लस में रहना पसंद करता है।
ठीक, तो जो ये सब देखिए चार्जेस हैं उसे क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट या ऑक्सीडेशन इसका क्या है, नंबर है। तो इस ऑक्सीडेशन स्टेट को भी क्या करेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पूरे अच्छे से क्या करेंगे, देख लेंगे कितना ऑक्सीडेशन स्टेट, कितने तक ऑक्सीडेशन स्टेट हर एलिमेंट क्या करते हैं, शो करते हैं। तो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट इनके अंदर होता है। जैसे देख रहे हैं ना कि एफ में टू प्लस भी है, थ्री प्लस भी है। बाकी जितने हम लोग ट्वेल्थ इलेवेंथ में पढ़ रहे थे पीरियोडिक टेबल में एलिमेंट एस ब्लॉक के, पी ब्लॉक के, तो उन सबका ऑक्सीडेशन स्टेट क्या था, फिक्स था कि एस ब्लॉक फर्स्ट वाले का वन प्लस होता है, एस ब्लॉक टू वाले का क्या होता है, टू प्लस होता है। पी ब्लॉक में भी सबका क्या अपना अपना ऑक्सीडेशन स्टेट फिक्स है। लेकिन जो डी ब्लॉक वाले एलिमेंट होते हैं उनका जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो फिक्स नहीं होता है, वो क्या होता है, वेरिएबल होता है। तो यहाँ पे क्या ऑक्सीडेशन स्टेट वेरी करता है due to the small energy difference between the S and D block. तो ये सारी चीजें हम लोग वहाँ पे देखेंगे एस ब्लॉक में। तो हमें यहाँ पे समझना क्या है, ऑक्सीडेशन स्टेट्स को। तो कौन सा ऑक्सीडेशन स्टेट क्या स्टेबल है, कौन सा कम स्टेबल है। तो यहाँ पे हमें बस ध्यान देना है कि अगर मैं, अगर हम लोग क्या करेंगे, एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन या तीन इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद एटम के आउटर सेल से अगर एटम क्या हो गया, स्टेबलाइज हो जा रहा है, तो वो एनर्जी क्या होगी वहाँ पे कम खर्च होगी। अगर एटम क्या इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद अनस्टेबल है तो हाई एनर्जी होगी। तो ये चीज़ हमें ध्यान देके चलना है। अगर मैं जैसे यहाँ पे क्वेश्चन लिख दूँ और कंपेयर करूँ कि हमारे पास क्या है, अगर यहाँ पे देखिए क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है कि बताइए कि जिंक और कॉपर में, ठीक है, जिंक का, ठीक है, यानी कि मैं यदि यहाँ पे जिंक का जेड एन ई टू, ठीक है, is less than the copper E two Y. यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि जो सेकेंड Ionization Energy of zinc है वो कम है, ठीक है, कॉपर के सेकेंड Ionization Energy से, ठीक है, क्योंकि हमको पता है कि लेफ्ट टू राइट चलने पर साइज डिक्रीज करती है, साइज डिक्रीज कर रही है तो Ionization Energy ज्यादा होना चाहिए ना जिंक का, क्योंकि लेफ्ट टू राइट जब चलेंगे तो जिंक के बाद कॉपर के बाद क्या होगा, जिंक आएगा, कॉपर के बाद इधर हमारा क्या होता है, लास्ट में इधर जिंक आता है, तो Ionization Energy जिंक की जो ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या है, देख रहे हैं सेकेंड Ionization Energy जिंक का कम है कॉपर से, तो ऐसा क्यों हो रहा है, तो this is due to the stability of d orbital. तो अगर यहाँ पे देखेंगे तो ये टू प्लस बनाएगा तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा जेड एन टू प्लस और इसके ऑर्बिटल में थ्री डी टेन। लेकिन अगर ये टू प्लस करेगा, सी यू टू प्लस अगर करे जाएगा तो क्या होगा, ये थ्री डी नाइन बन जाएगा, क्योंकि इसके डी ऑर्बिटल में क्या है, यहाँ पे मैं हम लोग देख सकते हैं इसमें से एक निकल जाएगा, इसमें से भी एक निकल जाएगा टू प्लस में, तो अभी क्या बन जाएगा थ्री डी नाइन। तो ये तो स्टेबल हो गया और ये क्या है, अनस्टेबल है, यानी इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है, इसलिए Ionization Energy क्या है इसकी ज्यादा है। तो क्वेश्चन ऐसे ही पूछता है कि why the second Ionization Energy of zinc is less than that of the, uh, second Ionization Energy of copper. तो यहाँ पे हमको बताना होगा कि this is due to the stability of d orbital. तो यहाँ पे डी ऑर्बिटल क्या स्टेबल हो गया, लेकिन ये निकालने के बाद क्या स्टेबल नहीं है, तो ये निकालना नहीं चाहेगा, तो Ionization Energy क्या होगी इसकी ज्यादा हो जाती है। तो ये चीज हमें ध्यान देके चलना है। अगर और कोई हम लोग क्वेश्चन देख लें, ठीक है, तो पहले इस चीज को नोट कर लीजिए, फिर हम लोग क्या करते हैं और कुछ केसेस में यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं और कुछ एलिमेंट्स का एग्जाम्पल लेके।
ठीक है, तो हम लोग देखिए और कोई एग्जांपल लेके यहाँ समझ लेते हैं। अगर देखिए बात की जाए इन्हीं दोनों में एक और क्वेश्चन की, तो यहाँ पे देखिए पूछ सकता है कि why the first ionization energy of zinc is higher than the copper. देखिए सेकेंड Ionization Energy तो कॉपर का ज्यादा है, लेकिन जो फर्स्ट Ionization Energy होता है वो जिंक का ज्यादा होता है। अगर इस चीज को देखा जाए यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे मैं इसे इरेज कर दे रहा हूँ अब, तो यहाँ पे हम थोड़ा सा देख सकते हैं कि फर्स्ट Ionization Energy की अगर बात की जाए तो देखिए जिंक का, ठीक है, जो ई Ionization Energy 1 होगा वो हाईएस्ट होगा कॉपर से, ठीक है, फर्स्ट Ionization Energy. क्यों? क्योंकि अगर ये जिंक एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो ये इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद क्या होगा, three D ten four S one, ये तो स्टेबल है लेकिन ये अनस्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हो गया, एस में एक, एक इलेक्ट्रॉन रहेगा तो वो क्या होगा, अनस्टेबल कहलाएगा। लेकिन जो कॉपर है अगर एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो क्या बन जाएगा, three D ten four S zero, तो ये तो स्टेबल हो गया। तो इसमें, इसमें एनर्जी क्या होगी, कम खर्च होगी क्योंकि स्टेबल हो रहा है, तो चाहेगा कि इलेक्ट्रॉन मेरा निकल जाए आसानी से, तो वो जल्दी से इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो एनर्जी क्या होगी, कम देनी पड़ेगी उसको निकालने के लिए। लेकिन जिंक है तो वो चाहेगा कि मेरा दो इलेक्ट्रॉन निकले, एक ना निकले, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद क्या हो रहा है, जिंक अनस्टेबल हो जा रहा है। तो फर्स्ट Ionization Energy हमेशा जिंक की ज़्यादा होती है कॉपर से, और बात करेंगे सेकेंड Ionization Energy की तो हमेशा सेकेंड Ionization Energy क्या होगी, कॉपर की ज़्यादा होगी जिंक से। तो ये दोनों क्वेश्चन हमें ध्यान देके चलना है, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन हमको ध्यान देना है, ये वाला और ये वाला ऐसे पूछ सकता है। अगर हम लोग बात करेंगे हाफ फील्ड वाले की तो हम लोग क्या कर सकते हैं, कॉपर और मैंगनीज वाला कोई भी केस यहाँ पे ले सकते हैं। जैसे आइए एक एग्जांपल और देख लेते हैं यहाँ पे। जैसे अगर मान लीजिए बात करेंगे, ठीक, फर्स्ट Ionization Energy of, ठीक है, जैसे हम लोग कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे हम लोग ले सकते हैं एम एन टू प्लस, ठीक, कि जो Ionization Energy है वो लेस है एफ ई टू प्लस से, ठीक, क्यों? क्योंकि एम एन टू प्लस की जो Ionization Energy यानी एम से दो इलेक्ट्रॉन निकालना क्या है, इजी है, जबकि एफ ई से दो इलेक्ट्रॉन अगर निकाल देंगे तो क्या होगा, उसमें एनर्जी ज़्यादा लगेगी क्योंकि वो और क्या है, अनस्टेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर एम एन टू प्लस बना दिया तो ये क्या बन जाएगा, थ्री डी फाइव, लेकिन अगर एफ ई टू प्लस बना दिया तो अभी भी क्या है, इसके पास थ्री डी सिक्स है। यहाँ पे अगर दो इलेक्ट्रॉन मैंने निकाल दिया आयरन में से तो क्या हो जाएगा, ये थ्री डी सिक्स हो जाएगा, इसमें दो निकाल दिया तो क्या होगा, थ्री डी फाइव, तो ये स्टेबल है ये अनस्टेबल, तो ये स्टेबल है तो इसमें एनर्जी क्या होगी, कम खर्च होगी, इसमें ज़्यादा खर्च होगी। तो अब अगर बराबर देखना होगा, अगर दोनों के Ionization Energy बराबर कब है, तो एम एन टू प्लस और एफ ई थ्री प्लस, ठीक है, ये दोनों स्टेबल हो जा रहे हैं क्योंकि ये भी थ्री डी फाइव बन जाएगा, ये भी क्या होगा, थ्री डी फाइव बन जाएगा, तो ये दोनों क्या होंगे, ऐसा बनना चाहेंगे। तो इसी तरह से अगर देखा जाए कॉप-, क्रोमियम में और मैंगनीज के केस में, तो क्रोमियम का क्या होता है, फर्स्ट Ionization Energy कम होता है, मैंगनीज का फर्स्ट Ionization Energy ज़्यादा होगा, क्योंकि जो सी आर है वो एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद क्या हो जाएगा, थ्री डी फाइव, जबकि मैंगनीज एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद भी, भी क्या होगा, यस में एक इलेक्ट्रॉन इसमें बचा रहेगा। तो ये सारी चीज़ें हमको ध्यान देके चलनी है।
ठीक है, कि जब भी एटम क्या होता है स्टेबलाइज हो जाता है तो वो जल्दी इलेक्ट्रॉन अपना निकालना चाहेगा। अगर एटम अनस्टेबल है तो उसकी Ionization Energy क्या होगी, हमेशा हायर होती है। तो ये सारे फैक्टर्स क्या करते हैं एग्जाम में क्वेश्चन बन के आते हैं इस तरह से, ठीक है, इन्हीं सभी फैक्टर से। वो हमारा क्या होगा, जनरल ट्रेंड नहीं पूछेगा, तो जहां जहां एक्सेप्शन है, जहां जहां क्या है हाफ फील्ड या फुल फील्ड स्टेबिलिटी वाले कॉन्सेप्ट लगे हुए हैं, वहीं से क्वेश्चन अराइज होगा। ठीक, तो देखिए जो ट्रेंड्स दिया था वहां पे Ionization Energy का, तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये जो ग्राफ है हमारा Ionization Energy वाला, इसमें देखिए जो Ionization Energy है ये पहले क्या हो रहा है, स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, क्रोमियम, ये पहले क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, फिर उसके बाद अचानक क्या किया, इंक्रीज किया, क्रोमियम, मॉलिब्ड, सॉरी क्रोमियम, ठीक है, मैग्नीशियम और मैग्नीज और आयरन के केस में इंक्रीज किया, फिर उसके बाद क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, फिर थोड़ा सा इंक्रीज कर जा रहा है। तो अगर इन चीज़ों को अगर समझा जाए यहाँ पे, ठीक है, तो जैसे देखिए हम लोग लेफ्ट टू राइट जब चलते हैं तो स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, क्रोमियम, ठीक, या इस, ठीक है, तो क्या होगा वहाँ धीरे धीरे क्या हो रहा है, साइज डिक्रीज कर रहा है, तो वहाँ पे एनर्जी क्या होगी, अधिक लगेगी इलेक्ट्रॉन को निकालने में। जैसे हम लोग क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, जैसे हम लोग एटॉमिक रेडियस जब पढ़ रहे थे तो वहाँ पे क्या था कि साइज पहले डिक्रीज कर रही थी, फिर कांस्टेंट हो जा रही थी, फिर अचानक इंक्रीज कर जा रही थी। तो वही सारा क्या होगा, फैक्टर जो होगा वही अपोजिट क्या होगा, Ionization Energy के केस में काम करेगा। तो साइज डिक्रीज करेगी तो Ionization Energy क्या होगा, हमेशा बढ़ेगा। तो जब भी हम लोग स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, क्रोमियम तक चलेंगे तो वहां पे क्या होगा, एक स्टार्टिंग में साइज हमारी डिक्रीज, Ionization Energy, ठीक है, साइज क्या था इंक्रीज कर रहा था, Ionization Energy क्या होगा डिक्रीज करेगा। उसके बाद लगभग क्या था कांस्टेंट हो जा रहे थे। तो वही सारी चीजें हैं Ionization Energy केस में भी क्या हो, लेकिन ये क्या है अपोजिट चलता है साइज के, तो वहां पे हमें उतने अलग अलग टर्म्स को ध्यान नहीं देना है। तो यहाँ पे देखिए दिया गया है cobalt and nickel increase the sharing d electron, ठीक है, for the atomic number increase the resulting the decrease of the ionization energy. तो यहाँ पे देखिए कोबाल्ट से अगर निकिल की तरफ चलेंगे यानी 27, 28 इस तरह से, तो वहां पे क्या हो रहा है, अब पेयरिंग स्टार्ट हो रहा है, डी इलेक्ट्रॉन क्या कर रहे हैं, पेयर्ड हो रहा है, तो इसकी वजह से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन में रिपल्सन होगा और इलेक्ट्रॉन रिपल्सन होने की वजह से क्या होगा, एनर्जी कम लगेगी इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए। तो ये भी हमारा एक फैक्टर है। जैसे ही उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, कॉपर से जिंक की तरफ जाएंगे तो स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, ठीक है। तो copper and zinc show the increasing ionization energy S block element, ठीक है। In the second series the element of the neodymium have the single electron in the s orbital. तो ये सारे देखिए फैक्टर्स दिए गए हैं ग्राफ वाले।
ठीक, उसी तरह से दिया गया हमारा ionization energy of the palladium, ठीक है, in has to completed d orbital and no s electron, the PD has so the maximum ionization energy, ठीक है, due to the lanthanide contraction। अब देखिए बात करेंगे जब हम लोग second, first transition series, second transition series, उसके बाद जैसे ही थर्ड और फोर्थ में इंटर करेंगे, यानी फाइव डी और सिक्स डी वाले आ, में, तो वहाँ पे क्या होता है हमारे पास उसमें जो लास्ट वाले जो डी, जो हमारे पास क्या ट्रांजिशन सीरीज में जो लास्ट वाले दो रो हैं वहाँ पे क्या होता है कि एफ ऑर्बिटल भी इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो जिसकी वजह से क्या होता है लैंथेनाइड कंट्रैक्शन स्टार्ट हो जाता है। तो लैंथेनाइड कंट्रैक्शन स्टार्ट होने से क्या होता है कि साइज हमारा क्या होता है बहुत तेजी से डिक्रीज करता है। तो साइज जब तेजी से डिक्रीज करेगा तो energy which is required to remove of electron from their outer shell वो क्या होगा इंक्रीज कर जाता है, यानी Ionization Energy की वैल्यू क्या होगी वो बढ़ जाती है। This is due to the lanthanide contraction. तो देखिए हम हमको ध्यान क्या देना है, थ्री डी सीरीज पे ध्यान देना है, तो उसी वे में सारी चीज़ें चलती हैं। तो हमारा जो क्वेश्चन आता है वो जनरली क्या होता है थ्री डी सीरीज से ही पूछता है, तो उतना हायर, ठीक है, बाकी जो हमारे कंट्रैक्शन वाले हैं, ठीक है, जो बाकी जो नीचे वाले four D five D six D series, उसमें से क्वेश्चन क्या होते हैं बहुत ही कभी कभी रेयर केस में एराइज हो सकते हैं। तो हमको जनरली ध्यान क्या देना है थ्री डी सीरीज और उसी के ट्रेंड को समझना है और उसी में क्या करना है स्टेबिलिटी भी हमको देखनी है। अब देखिए हमारे पास क्या है, Ionization Energy के बाद एक सेकेंड फैक्टर आता है, ठीक है, ठीक है, हमारा जो क्या है सेकेंड प्रॉपर्टी, तो वो हमारा क्या था Ionization Energy, जिसमें हमको ट्रेंड्स पढ़ना है, लेफ्ट टू राइट जाने पर एनर्जी क्या होती है इंक्रीज कर रही थी और वो डिपेंड कर रही है स्टेबिलिटी पे, ठीक, हाफ फील्ड और फुल फील्ड पे। तो ये हमें ध्यान देना है, जहाँ से क्वेश्चन हमें क्या होंगे देखने के लिए मिलेंगे। अगर हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तो हमारा आता है Metallic character, ठीक है, जो कि क्या है बहुत ही, ठीक है, सिंपल सा प्रॉपर्टी है, जो कि हम लोग क्या कर रहे हैं पढ़ते आ रहे हैं। मेटल की जो जो प्रॉपर्टीज होते हैं तो वही सब मेटल डी ऑर्बिटल में भी हैं। डी ऑर्बिटल्स क्या होते हैं सारे मेटल्स ही तो हैं जनरली, तो मेटल्स हैं तो जो मेटल की प्रॉपर्टी होगी उसे तो शो करेंगे ही। तो यहाँ पे ध्यान देना है, जैसे d block elements क्या होते हैं टिपिकली मेटल्स होते हैं और इनका बिहेवियर क्या होता है मेटल में हमको पता है कि हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है, ठीक, मैलिबिलिटी होती है, डक्टिलिटी होती है, सब लोग क्या है बहुत ही बेसिक टेंथ लेवल से ही पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। मैलिएबल होते हैं, डक्टिला डक्टाइल होते हैं, उन्हें हम लोग क्या करते हैं खींच के वायर बना सकते हैं, उसको हम लोग क्या कर सकते हैं फ्लैट करके सीट बना सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। मेटल के अंदर थर्मल कंडक्टिविटी इसकी क्या होती है ज़्यादा होती है, हीट को क्या करता है आसानी से अपने अंदर फ्लो कराता है। इलेक्ट्रिकल और थर्मल क्या होते हैं कंडक्टर होते हैं, लस्टर होता है मेटल के अंदर, एनोड में क्या होता है शाइनिंग होता है। तो ये सारी चीज़ें हमको पता है, ठीक है। Crystallize into BCC, CCP and SCP structure. तो जब भी हम लोग क्या करेंगे सॉलिड स्टेट आगे चल के पढ़ेंगे, ठीक है, अभी देखिए ट्वेल्थ में सॉलिड स्टेट हटा दिया है, लेकिन जब भी सॉलिड स्टेट पढ़ेंगे तो वहाँ देखेंगे ये सारे एलिमेंट्स क्या होते हैं, ये कई तरह के यूनिट सेल का फॉर्मेशन करते हैं तो अलग अलग टाइप के यूनिट सेल होते हैं, यानी क्रिस्टलाइज होते हैं। क्रिस्टल का मतलब सॉलिड के जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक ऑर्डर वे में अरेंज होते हैं। तो वो पार्टिकल हमारे डी ब्लॉक के एलिमेंट भी हो सकते हैं, वो ऑर्डर वे में अरेंज करके क्रिस्टल का फॉर्मेशन करते हैं। और वो क्रिस्टल में जो हमारे पास क्या है, छोटे छोटे क्रिस्टल के जो छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं, जिस, जिसी, जिसके तरह पूरा क्रिस्टल हमारा होता है, उसको बोलते हैं हम लोग यूनिट सेल। तो वो यूनिट सेल क्या होता है, बीसीसी, बॉडी सेंटर्ड, सीसीपी, ठीक है, cubic close packing, hexagonal close packing, तो कई तरह के होते हैं। तो या कहने का मतलब जो d Block Elements होते हैं वो इस तरह के क्लोज पैकिंग वाले स्ट्रक्चर भी बनाते हैं क्रिस्टल के अंदर। तो वो हम लोग क्या करेंगे, आगे देखेंगे। हमें क्या करना, बस इसको अभी यहाँ पे देख लेना है। They are very hard, high enthalpy of atomization. तो इस पे हम लोग बात करेंगे आगे चल के, ये भी हमारा एक प्रॉपर्टी है इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन। ये क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसको हम लोग क्या करेंगे, अलग से इस प्रॉपर्टी को देखेंगे। तो एटमाइजेशन का मतलब क्या होता है, जो d Block Elements होते हैं, जिस एलिमेंट के पास क्या होते हैं, आउटर सेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे, तो वो क्या करेंगे, दूसरे डी ब्लॉक के एलिमेंट्स के साथ क्या करेंगे, आसानी से मेटेलिक बॉन्ड बना के जुड़े होते हैं। तो उनका जो इंथैल्पी होगा उस बॉन्ड को तोड़ने में, इंथैल्पी का मतलब heat required to break the bond, तो उसमें क्या होगा, हीट अधिक लगेगा ब्रेक करने में, तो उससे बोलते हैं इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन क्या होती है, इनकी हमेशा हाई होती है, ठीक है, बाकी एलिमेंट से, क्योंकि ये ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे तो ज़्यादा पॉजिटिव ज़्यादा निगेटिव चार्ज आएगा, तो मेटालिक बॉन्ड क्या होगा, स्ट्रांग बनेगा। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, डिटेल में थोड़ा सा समझेंगे अलग से इसकी प्रॉपर्टी को। इनकी विस्कोसिटी क्या होती है, हमेशा लो होती है, ठीक है। फिर बात करेंगे एक्सेप्ट ऑफ द कॉपर, ठीक। फिर दिया hardness increase with number of unpaired electron. तो देखिए यही बात है हमारा, ठीक है, इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, डिपेंड कर रहा है हमारा कई सारी चीज़ों पे। तो जितने ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे वो क्या करेगा, उतना इलेक्ट्रॉन लिबरेट करेगा आउटर सेल से, और इलेक्ट्रॉन जब निकाल देगा तो दूसरे मेटल के साथ क्या होगा, जो भी उसी के वैसा ही दूसरा मेटल होगा उसके साथ क्या करेगा, आसानी से इंटरेक्ट करता है। तो जितना नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं उतना क्या करता है, वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है। अगर जिंक के केस में देखा जाए तो जिंक क्या करता है, केवल टू प्लस स्टेट में रहता है, तो वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन जल्दी निकालता नहीं है अपना, दो इलेक्ट्रॉन केवल निकाल पाता है। तो जिंक और जिंक के जो मेटेलिक बॉन्ड होता है वो क्या होता है, थोड़ा सा वीक हो जाता है। तो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन लिबरेट करेगा उतना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाएगा। ऐसे मैग्नीज है तो मैग्नीज में देखेंगे वो प्लस सेवन तक इलेक्ट्रॉन अपना निकाल सकता है, तो उसका पॉजिटिव चार्ज भी ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन भी ज़्यादा है, तो उसमें स्ट्रॉन्ग मेटेलिक बॉन्ड होंगे अगर, ठीक है, मेटल के केस में अगर हम लोग देखेंगे तो ठीक है। तो ये बहुत क्या होता है, दिया ना क्रो, क्रोमियम, मॉलिब्डेनम, टंगस्टन बहुत ही क्या होते हैं, हार्ड मेटल होते हैं यहाँ पे d Block Elements के केस में, ठीक। फिर इसके बाद देखिए दिया है zinc, cadmium and H G show the acceptance of regarded also. तो ये क्या है, एक्सेप्शन हमारे हैं, यानी ये क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग मेटेलिक बॉन्ड नहीं बना पाते हैं हमारे पास। देखिए तो मेटेलिक मेटल के केस में होता क्या है कि जो मेटल होते हैं, अगर बात करेंगे Metallic character की, तो मेटल की टेंडेंसी क्या होती है कि मेटल हमारे क्या करते हैं, मेटल में अगर देखा जाए तो मेटल का काम होता है इलेक्ट्रॉन निकालना, तो ये आउटर सेल से इलेक्ट्रॉन हमेशा क्या करते हैं, निकाल देते हैं और वो पॉजिटिव आयन के फॉर्म में रहते हैं। तो अगर मेटल सॉलिड मेटल लिया जाए तो उसमें क्या होता है, पॉजिटिव चार्जेस होते हैं कई सारे, और जो उनके इलेक्ट्रॉन रहेंगे वो क्या करते हैं, इन्हीं पॉजिटिव चार्ज के बीच में ट्रेवल करते रहते हैं, यानी बोलते हैं हम लोग मोबाइल इलेक्ट्रॉन, यानी क्या करेंगे, ये मूव करते रहते हैं, जिसे बोलते हैं हम लोग सी ऑफ इलेक्ट्रॉन। जैसे हमारे पास क्या है, जैसे मान लेते हैं हम लोग डी ब्लॉक का आयरन है, अगर आयरन क्या किया, तीन इलेक्ट्रॉन निकाल के एफ ई थ्री प्लस में चला गया, ठीक। तो ये जो पॉजिटिव चार्ज वाले मेटल हैं, यानी जो आयन फॉर्म कर लिया, तो उसे बोलते हैं हम लोग केनरल। तो ये जो मेटल बन गया उसे बोलेंगे हम लोग केनरल, ठीक। और ये हमारा क्या हो गया, ये हमारे पास है फ्री इलेक्ट्रॉन। तो मेटल के अंदर देखिए दो चीज़ें हैं, अगर मैं किसी मेटेलिक सॉलिड की बात करूं तो उसमें दो चीज़ें हैं, एक तो पॉजिटिव चार्ज है और है क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन है। तो पॉजिटिव चार्ज के बीच में जो फ्री इलेक्ट्रॉन, अगर मेटल देखिए पॉजिटिव चार्ज को इस तरह से दिखाएंगे तो ये पॉजिटिव चार्जेस हो गए, यानी केनरल्स हो गए ये सारे, और जो फ्री इलेक्ट्रॉन है इसी में क्या करते हैं, इसके बीच में इस तरह से ये चलते रहेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या है, मोबाइल पार्टिकल है, ये चलता रहेगा ऐसे। तो इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और ये क्या हमारा केनरल्स हो गया, यानी मेटेलिक सॉलिड के अंदर केनरल्स होते हैं जो क्या होते हैं, इम्बेडेड होते हैं, यानी वो धसे होते हैं सॉलिड के अंदर, और जो भी खाली स्पेस होता है उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन ट्रेवल करते रहते हैं, जिसे बोलते हैं हम लोग सी ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ बोलेंगे मेटालिक सॉलिड में इलेक्ट्रॉन के सी में पॉजिटिव चार्ज क्या होते हैं, इम्बेडेड होते हैं। तो उनके बीच में क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, क्योंकि एक पार्टिकल क्या हुआ, रुका हुआ है, एक पार्टिकल क्या है, मोबाइल है, तो उसके बीच में क्या होता है, एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जिस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को बोलते हैं, ठीक है, मेटेलिक बॉन्ड। तो जो एलिमेंट हमारा डी ब्लॉक का जितना अधिक से अधिक इलेक्ट्रॉन लिबरेट करेगा, जितना ज़्यादा क्या होगा, चार्जेस अपने ऊपर डेवलप करेगा, केनरल क्या होगा, उसका उतना ही पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो जाएगा और उतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन इंक्रीज कर, उसका ज़्यादा ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा, तो वहाँ से क्या होगा, अट्रैक्शन इलेक्ट्रॉन और पॉजिटिव चार्ज के बीच में बढ़ जाता है, तो मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रांग होगी। मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रांग होने की वजह से क्या होता है, उस मेटल का मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है, हार्डनेस बढ़ जाती है, ठीक है। तो वही सारी चीज़ें क्या हो रही है, सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं हमारा क्या हो रहा है, डिपेंड कर रहा है कि किस तरीके से मेटल क्या कर रहा है, कितना अधिक से अधिक इलेक्ट्रॉन निकाल के पॉजिटिव चार्ज अपने ऊपर डेवलप कर रहा है। और बात करेंगे अगर हम लोग जिंक, कैडमियम और मरकरी के केस में, तो ये सारे क्या होते हैं, ये इनका, ये हमारे क्या होते हैं, ये ट्रांजिशन एलिमेंट में नहीं आते हैं, ये क्या है, केवल d Block Elements है, क्योंकि इनका पूरा कंप्लीट होता है, डी ऑर्बिटल पूरा अच्छे से भरा होता है, तो ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन निकालते नहीं है। तो जब ये क्या होगा, केवल two plus two plus two plus state में जाते हैं, ये सभी हमको पता है। तो ये सब क्या करते हैं, केवल, अ, एस ऑर्बिटल से इलेक्ट्रॉन निकालेंगे, क्योंकि इसका डी क्या है, स्टेबल है, तो ये जल्दी क्या करेंगे, अपने आप को इलेक्ट्रॉन जल्दी निकालेंगे नहीं, तो इसमें क्या होता है, मेटेलिक बॉन्ड इनका क्या होता है, वीक हो जाता है, जिंक का, कैडमियम का और मरकरी का, बाकी एलिमेंट के कंपेयर में।
तो ये हमें ध्यान देके चलना है। यानी ग्रुप ट्वेल्थ वाले जो एलिमेंट्स हैं, ग्रुप ट्वेल्थ का मतलब क्या होता है, जो लास्ट में आ रहे हैं, थ्री डी सीरीज के लास्ट में क्या है, जिंक है, फोर डी सीरीज में कैडमियम है, फाइव डी सीरीज में क्या है, मरकरी है। तो ये सभी के सभी क्या होते हैं, ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं शो करते हैं, ज़्यादा इस पर क्या होता है, चार्ज डेवलप नहीं होता है, इलेक्ट्रॉन कम निकालेंगे, इलेक्ट्रॉन भी नहीं निकालेंगे तो क्या होगा, अट्रैक्शन इसमें, ठीक है, इलेक्ट्रॉन और पॉजिटिव के बीच में अट्रैक्शन कम होगा, इसकी वजह से क्या होगा, मेटालिक बॉन्ड इनका वीक होता है, ठीक है। तो ये जल्दी क्या होता है, मेटालिक बॉन्ड नहीं बनाते हैं, बहुत ही, ठीक है, वीक होता है इनका। तो ये सभी चीज़ें में क्या है, ध्यान देनी है Metallic character में। तो इसीलिए बोलते हैं ना कि इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन, यानी इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन हमेशा क्या डिपेंड कर रहा है, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पे। तो इंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन क्या होगा, ऐसे एलिमेंट का ज़्यादा होगा, ऐसे एलिमेंट का क्या होगा, हमेशा कम होगा, ठीक। तो ये हमारा क्या था, d block elements के दो प्रॉपर्टी, Ionization Energy और Metallic character. तो इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, और चीज़ों को यहाँ पे समझेंगे। तो इसी के साथ वीडियो को हम लोग यहाँ पे समाप्त करते हैं। पढ़ाई को जारी रखिए।